पाठ दस। Khan Paan ke Badalte रंग। दिल्ली 26 दिसंबर, गुरुवार, रात्रि साढ़े नौ बजे। आज मैं अपने दादाजी के साथ दिल्ली के आईएनए मार्केट में स्थित दिल्ली हाट घूमने गया। भीड़ भाड़ से घिरे इस बाज़ार में भारत के अलग अलग राज्यों की संस्कृति को प्रदर्शित करती अनेक दुकानें हैं, जहाँ उन राज्यों की प्रसिद्ध वस्तुएँ विक्रय के लिए उपलब्ध हैं। लेकिन यहाँ मिलने वाला अलग अलग राज्यों का पारंपरिक खाना भी अपनी विशिष्टता के लिए पहचाना जाता है। हमारे यहाँ आने के पीछे भी विशेष प्रयोजन था। दादाजी को गाँव से दिल्ली आए हुए एक महीना हो चुका था। दिल्ली दर्शन करवाते हुए समय समय पर हम उन्हें दिल्ली के अनेक दर्शनीय स्थल दिखा चुके थे। कनाट प्लेस, लाजपत नगर आदि अत्याधुनिक बाजारों को भी वे भली भांति देख चुके थे। यह कहना उचित होगा कि इन स्थानों पर घूमते हुए उन्होंने भरपूर आनंद लिया। नए भारत के नए रंग रूप को निकटता से देखा। उन्हें भारत की प्राचीन संस्कृति का आधुनिकीकरण वर्तमान समय के अनुरूप लगा। वे समय के अनुसार स्वयं को बदलने के समर्थक हैं, परंतु फिर भी उन्हें एक बात हमेशा खटकती रही और वह थी भारतीय Khan Paan का आधुनिकीकरण। शायद यही एक बात है जिसके वे कभी पक्षधर नहीं रहे। दिल्ली के इन बाजारों में घूमते समय उन्होंने वहाँ मिलने वाले momos, noodles, pasta, burger, pizza आदि फास्ट फ़ूड देखे। Cold drinks, ice cream shake, cold coffee, ice tea आदि के स्वाद का अनुभव किया। परंतु कहीं न कहीं वे खाने पीने की वस्तुओं में आए इस बदलाव से असंतुष्ट रहे। उन्होंने अपने अनुभव को साझा करते हुए बताया था कि उनके बचपन में पारंपरिक Khan Paan ही सर्वोत्तम और सर्वश्रेष्ठ था। उन दिनों खाने की थाली में रोटी, चावल, दाल, सब्ज़ियाँ आदि होते थे। उनमें भी आज के रिफाइंड की जगह देशी घी का प्रयोग किया जाता है। स्वाद बढ़ाने के लिए अलग अलग तरह के मसाले रसोई घर की शान होते थे। सलाद के रूप में प्याज और हरी मिर्च प्रमुख थी, परंतु कभी-कभी खीरा और ककड़ी भी उसमें अपना स्थान बना लेते थे। अचार एक ऐसी वस्तु होती थी जो घर घर में पानी हवा की तरह मिल जाती थी। खाने की थाली में अगर अचार नहीं होता था तो खाना अधूरा समझा जाता था। दही और लस्सी इस पारंपरिक खाने की थाली में चार चाँद लगा देते थे। आज एक ही जगह पर आप अलग अलग राज्यों का खाना खा सकते हैं, फिर चाहे वह दक्षिण भारत का डोसा सांभर हो, पंजाब की मक्की की रोटी व सरसों का साग या छोले भटूरे हों, गुजरात का ढोकला, थेपला, खांडवी आदि हो या राजस्थान की दाल बाटी हो, दादाजी के अनुसार उन्हें ये वस्तुएँ कभी-कभी और वह भी किसी ऐसे राज्य की यात्रा करने पर ही खाने को मिलती थीं। मोमोज, पिज्जा, बर्गर जैसे विदेशों से आए फास्ट फ़ूड का तो उन्होंने कभी नाम भी नहीं सुना था। दादाजी के अनुसार मछली की आकार की मसाले वाली या संतरी रंग की मीठी गोलियाँ, चाशनी में डूबा बर्फ़ का रंग बिरंगा गोला, गुड़ मूंगफली की पट्टी, खट्टे मीठे चूर्ण की पुड़िया, चटपटे पापड़, ठंडा ठंडा नींबू का शरबत आदि ही उनके बचपन में बच्चों के लिए उत्साह का कारण होते थे। कभी कभी मेले में घूमते समय वहाँ मिलने वाले समोसे, कचौड़ी, चाट पकौड़ी, मिठाइयाँ भी उनकी पहुँच में आ जाती थीं। परंतु उन्हें चॉकलेट्स, जैली, चिप्स, कैंडी या फिर कोल्ड ड्रिंक्स, डिब्बा बंद जूस आदि का नाम भी नहीं सुना था। मेरे विचार में इसका कारण यही रहा होगा कि उन दिनों आवागमन और संचार के साधन इतने विकसित नहीं हुए थे कि एक राज्य या देश की संस्कृति दूसरे राज्य या देश की संस्कृति में घुल मिल सके। लोग अपने शहरों, गाँवों आदि की सीमाओं तक ही सीमित थे, लेकिन बाद में रोज़गार, व्यापार या घूमने फिरने के उद्देश्य से लोग अपने क्षेत्रों से निकलकर दूसरे राज्यों या देशों में आने जाने लगे। वहाँ के लोगों के साथ सांस्कृतिक संबंध बनने लगे। इस दौरान लोग अपनी Khan Paan की संस्कृति को भी अपने साथ लेकर गए। विभिन्न संस्कृतियों द्वारा एक दूसरे को प्रभावित करने के परिणाम स्वरूप किसी क्षेत्र विशेष का Khan Paan दूसरे क्षेत्र में सरलता से अपनी पहुँच बनाने लगा। आज हम एक ही जगह पर अलग अलग क्षेत्रों के Khan Paan को देखते हैं। यह सब इसी कारण से संभव हुआ। आज की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में जब लोगों के लिए एक दूसरे के लिए समय निकालना मुश्किल है, वहाँ फास्ट फ़ूड जैसे जल्दी तैयार हो जाने वाले भोजन पारंपरिक Khan Paan की जगह लेते जा रहे हैं। यह समय की बचत के साथ साथ आसानी से उपलब्ध हो जाने वाला भोजन है। इस पर शहरी जीवन जीते लोगों का अलग अलग परिवेश भी Khan Paan की मिलती जुलती संस्कृति को बढ़ावा दे रहा है। हमारे आज दिल्ली हाट आने का मुख्य उद्देश्य भी यही था कि दादाजी यहाँ अलग अलग राज्यों के मुख्य व्यंजनों का आनंद ले सकें। यद्यपि यह सब किसी अच्छे रेस्टोरेंट या होटल में भी मिल सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं उन पर स्थानीय भोजन का प्रभाव दिखाई दे जाता है। जैसे अगर चाइनीज़ नूडल्स किसी पंजाबी रेस्टोरेंट में खाया जाए तो उस पर पंजाबी मसालों और बनाने के तरीके का प्रभाव स्पष्ट दृष्टिगोचर हो जाएगा। यही कारण था कि मैं दादाजी को लेकर ऐसी जगह पर आया था, जहाँ अपने मन के अनुरूप उन्होंने मनपसंद पारंपरिक खाने का लुत्फ लिया। समय बहुत हो गया है। अब मैं यह चर्चा यहीं समाप्त करता हूँ।